28 जून का वो दिन हर दिन की तरह ही आम दिन था। सब कुछ सामान्य चल रहा था, लेकिन अचानक ही वहां एक ऐसी घटना घटी जिसने पूरे हिंदुस्तान को स्तब्ध कर दिया। एक आम सा नागरिक जो पेशे से एक टेलर था, हिंदू था और बदकिस्मती से उसने नुपुर शर्मा के समर्थन में फेसबुक पर एक पोस्ट कर दिया जो इस देश के जिहादियों को पसंद नहीं आया और उन्होंने दो पाकिस्तानी आतंकियों के साथ मिलकर kanhaiya lal को चाकू से गोद कर मार डाला। वो तब तक वार करते रहे जब तक kanhaiya lal की सांसें उससे रुखसत नहीं हो गई। जिस गली में kanhaiya lal की हत्या की गई थी वो गली आज तक भी गुलजार नहीं हो पाई। आज भी उस गली के लोग दहशत के साए में जीते हैं। आज भी वहां एक अजीब सा डर है लोगों के मन में। लेकिन यह मामला आज एक बार फिर चर्चाओं में है क्योंकि एनआईए ने अपनी जांच रिपोर्ट पेश की है और उसके उसमें किए हैं चौंकाने वाले खुलासे। आज बात करेंगे उन खुलासों पर और kanhaiya lal के परिवार पर। जय श्री राम, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं कैपिटल टीवी का special show third eye. Udaipur के kanhaiya lal हत्याकांड के मामले में पाकिस्तान कनेक्शन को लेकर लगाए जा रहे कयास से जुड़ा एक बड़ा अपडेट मिला है। राजस्थान समेत पूरे देश को हिला देने वाले इस हत्याकांड में एनआईए ने चार्जशीट पेश कर दी। इसमें 11 आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट पेश की गई है। इनमें से दो का पाकिस्तान से सीधा कनेक्शन मिला है। जिन दो आरोपियों का नाम इस चार्जशीट में जोड़ा गया वो पाकिस्तान के रहने वाले हैं। हत्याकांड के 177 दिन बाद 22 दिसंबर को एनआईए ने स्पेशल कोर्ट में इसे लेकर चार्जशीट पेश की। इस पूरे मामले को आतंकी मॉड्यूल माना गया। एनआईए ने 28 जून 2022 को हुई तालिबानी घटना में मुख्य आरोपी Gaus Mohammad और मोहम्मद Riyaz अत्तारी समेत 9 के खिलाफ आईपीसी और यूएपीए की विभिन्न धाराओं में चार्जशीट दाखिल की है। एनआईए मामले की स्पेशल कोर्ट में चार्जशीट पेश किए जाने के बाद हालांकि अभी सुनवाई नहीं हो पाई है। माना ऐसा जा रहा है कि एनआईए सभी आरोपियों को जल्द से जल्द सजा दिलवाने की कोशिश कर रही है। जज की छुट्टी पर होने के चलते कोर्ट ने ऑफिस रिपोर्ट के लिए 3 जनवरी 2023 की तारीख तय की है। अभी सभी आरोपियों की कोर्ट में पेशी नहीं हो पाई है। 3 जनवरी को ही चालान पर भी सुनवाई होगी। इस साल 28 जून 2022 को उदयपुर के रहने वाले कन्हैयालाल टेलर की उनकी दुकान के भीतर एक धारदार हथियार से हत्या कर दी गई थी। हमलावरों ने दावा किया कि उन्होंने इस्लाम के कथित अपमान का बदला लेने के लिए कन्हैया लाल की हत्या की थी। हत्याकांड के बाद Gaus Mohammad और Riyaz अंसारी ने एक वीडियो भी बनाया था, जिसे उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर वायरल किया। हत्यारों के साथ वीडियो डालकर उन्होंने लोगों को डराने की कोशिश की, साथ ही सरतन से जुदा करने के नारे लगाए। इसके बाद आरोपी दुबई भागने की तैयारी में थे, लेकिन पुलिस की सतर्कता से दोनों मुख्य आरोपी Gaus Mohammad और मोहम्मद Riyaz को गिरफ्तार कर लिया गया। आरोप पत्र में मामले में चार्जशीट किए गए लोगों में मोहम्मद Riyaz अंसारी, Gaus Mohammad, Mohsin Khan, Asif Hussain, Mohd Mohsin, Wasim Ali, Farhad Mohd Shaikh, Mohd Javed, Muslim Khan और मुस्लिम रजा और पाकिस्तानी नागरिक Salman और Abu Ibrahim शामिल हैं। दोनों पाकिस्तानी नागरिक कराची के रहने वाले हैं। एनआईए ने अपनी इन्वेस्टिगेशन के बाद कराची में रहने वाले दो आरोपियों को चार्जशीट में जोड़ा था। हालांकि अभी एनआईए ने यह क्लियर नहीं किया है कि पाकिस्तान के दोनों आरोपियों का इस मर्डर के साथ कैसा संबंध था। हाँ, ये जरूर साफ हुआ है कि दोनों युवक कई ग्रुप के एडमिन होने के साथ भड़काऊ मैसेज भेजते थे। इन्हीं ग्रुपों में मुख्य आरोपी गौस और Riyaz भी जुड़े हुए थे। चार्जशीट में शामिल कराची से दोनों आरोपी फिलहाल एनआईए की पकड़ से दूर हैं। ये तो हुई कन्हैया लाल की बात, लेकिन अभी हाल ही में एनआईए ने उमेश कोहले की हुई हत्या में भी चार्जशीट दाखिल की है। महाराष्ट्र के अमरावती में उमेश की भी हत्या कन्हैया लाल की तरह नूपुर शर्मा का समर्थन करने के कारण ही की गई थी। 16 दिसंबर को दाखिल इस चार्जशीट में 11 आरोपी बनाए गए। इनका कनेक्शन कट्टरपंथी तबलीगी जमात से बताया गया। ये बात भी सामने आई कि उमेश कोहले के 16 साल पुराने दोस्त यूसुफ ने ही उसकी मौत का फरमान जारी किया था। हत्या से पहले गला काटने की प्रैक्टिस भी की गई। ये वही तबलीगी जमात है जिस पर कोरोना के दौरान कोरोना विस्फोट करने के आरोप लगे थे। देश में जब कोरोना की पहली लहर आई थी तो एक नाम जबरदस्त तूफान के साथ उठा था, वो नाम था तबलीगी जमात। दिल्ली की एक मस्जिद में सैकड़ों जमाती इकट्ठा थे, लेकिन अब जो रिपोर्ट सामने आ रही है वो बताती है कि वो जमाती नहीं थे बल्कि देशद्रोही और जिहादी थे। और यह खुलासा हुआ है उमेश कोहले की चार्जशीट से। चार्जशीट में कहा गया कि नूपुर शर्मा का समर्थन करने पर तबलीगी जमात ने ही उमेश की हत्या की है। इसके कारनामे यहीं खत्म नहीं हो जाते। कांधार हाईजैक में भी इसका हाथ था, आईएसआई के साथ भी इसके संबंध हैं और कई पाकिस्तानी आतंकी संगठनों के साथ इसका उठना बैठना है।
1941 में 25,000 लोगों के साथ शुरू हुआ यह आतंकी संगठन आज दुनिया भर में फैल चुका है। दुनिया भर के करीब 8 करोड़ लोग इससे जुड़े हैं। तबलीगी जमात और पीएफआई में कोई खास अंतर नहीं है। दोनों दिखावे के लिए इस्लाम के प्रचार प्रसार का काम करते हैं, लेकिन अंदर आतंकी पालते हैं। पीएफआई तो बैन हो गया, अब इस तबलीगी जमात को भी जमींदोज करने का वक्त आ चुका है। लेकिन अभी वापस मुद्दे पर लौटते हैं। हाल ही में एक रिपोर्ट से पता चला था कि उदयपुर की जिस गली में कन्हैया लाल का गला काटा गया था वो अब भी सुनसान है। घर वाले न्याय की आस में बैठे हैं। उनके बेटे ने कसम खा रखी है कि जब तक पिता के हत्यारों को फांसी नहीं होगी वो जूते चप्पल नहीं पहनेगा। हत्यारों के दावत इस्लामी से कनेक्शन भी सामने आए थे। ये बात भी सामने आई थी कि Gaus Mohammad और मोहम्मद Riyaz अजमेर दरगाह के गौहर चिश्ती के संपर्क में भी थे। ये वही गौहर चिश्ती है जिसने 17 जून को नुपुर शर्मा को सरतन से जुदा करने की धमकी दी थी। गौहर चिश्ती अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का खादिम है। कन्हैया लाल की हत्या के बाद हत्यारे Riyaz और गौस भागकर गौहर के पास ही पनाह लेने अजमेर जा रहे थे, लेकिन दोनों को रास्ते में ही पकड़ लिया गया। हालांकि आपको ये भी बता दूं कि कन्हैया लाल के ये हत्यारे 23 घंटे अंधेरे में रहते हैं और सिर्फ इन्हें एक घंटा मिलता है नहाने धोने और खाने पीने के लिए। ये जेल में रोते हैं अपने परिवार से मिलने के लिए, लेकिन इसके बावजूद इन्हें आज भी अपने किए का कोई मलाल नहीं। इनके हिसाब से इन्होंने बिल्कुल सही किया है, क्योंकि इनका मानना है गुस्ताख है नबी की एक सजा सरतन से जुदा। मेरे हिसाब से तो जो काम इन्होंने किया है और जो दहशत ये फैलाना चाहते थे उसके लिए इन्हें फांसी से कम कोई सजा नहीं होना चाहिए। आप इनकी सजा पर क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही। जल्द फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।